एक फ्लाइट में 500 से ज़्यादा यात्री सवार थे और फ्लाइट पर अचानक से गोली चलने लगी, जिसकी वजह से फ्लाइट में बैठे यात्री घायल हो गए। उस फ्लाइट को तुरंत ही डाइवर्ट करके और लैंड कराना पड़ा। इतना ही नहीं, उस देश की फ्लाइटें अभी पूरी तरीके से बंद कर दिया गया है। स्पिरिट एयरलाइन की फ्लाइट हैती से उड़ान भरी थी। फ्लाइट टेक ऑफ के कुछ देर बाद में जब फ्लाइट अपने डेस्टिनेशन जा रही थी, तभी फ्लाइट पर हैती में ही गोली चल गया, जिसके वजह से उस फ्लाइट में बैठे एक पैसेंजर जख्मी हो गए। फ्लाइट में काफ़ी ज़्यादा रिस्क भी हो गया था कि वह ऐसा ना कि कुछ घटना हो जाए। जब फ्लाइट में कहीं से भी हवा प्रवेश करता है तो वह तेज दबाव होने लगता है, जिसकी वजह से इंजन पर लोड ज़्यादा पड़ता है। और अगर इंजन पर लोड ज़्यादा पड़ता है तो वह इंजन फेल होने या आग लगने के चांसेस ज़्यादा होता है। उस फ्लाइट में 500 से ज़्यादा पैसेंजर सवार थे और जब विमान पर गोली चली और एक यात्री जख्मी हुआ तो उस फ्लाइट में चीख पुकार मच गया। तुरंत पायलट ने एटीसी से संपर्क किया, तब पता चला कि उस देश में सरकार के खिलाफ में कुछ विद्रोहियों ने फायरिंग कर रहे हैं। इसी वजह से उस विमान पर जाकर के गोली लग गया। हैती में प्रधानमंत्री शपथ होने वाला था, तभी विद्रोहियों ने गोली चलाने लगा। इसी के वजह से उस फ्लाइट में जाकर के और गोली लग गया। हालांकि जब विमान लैंड हुआ तो तुरंत उस यात्री को हॉस्पिटल ले जाया गया और उस यात्री की जान बचाया जा चुका है। फ्लाइट की इमरजेंसी गेट खोल करके सभी यात्री को बाहर निकाला गया। फ्लाइटें जब आसमान में होता है तो अगर थोड़ा भी विमान में छेद हो जाए तो तुरंत हवा का प्रेशर ज़्यादा हो जाता है और इसी कारण में उसमें जो बैठे यात्री होते हैं उन्हें तकलीफ ज़्यादा होता है, यहाँ तक कि सांस लेने में प्रॉब्लम और कई सारे घटनाएं होने लगती है। इसी वजह से उस विमान को तुरंत इमरजेंसी लैंड कराया गया और हैती जाने वाली सभी फ्लाइट को सस्पेंड किया जा चुका है। जब तक ये मामला शांत नहीं होगा तब तक उस देश में जाने वाली जितने भी फ्लाइटें हैं, जितने देश की एयरलाइन है, सभी देशों की एयरलाइन ने अपनी फ्लाइट को सस्पेंडेड कर चुका है।